So hello my dear friends, welcome to the Indian Advance Studies. आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ Punjab Police Constable के बारे में पूरा डिटेल्स में कि इसके प्रोसेस कैसे और किस तरह से होते हैं। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि आई ए एस पेपर एक एक्सक्लूसिव और ऑफिशियल वेबसाइट है, जहाँ पर आपको इससे रिलेटेड सभी इन्फॉर्मेशन, अपडेट्स, नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिलेंगी। तो फिर पहले मैं यहाँ पे सर्च करूँगी। सर्च करते ही मैं यहाँ पे न्यू टैब में ओपन हो गई हूँ, जहाँ पे लिखा है Punjab Police Constable Recruitment 2022। फिर मैं इस पर क्लिक करूँगी। क्लिक करते ही मैं यहाँ पे न्यू टैब में ओपन हो गई हूँ, जहाँ पे लिखा है notification, application, admit card, exam pattern and result. आज मैं आपको इस वीडियो में इन सब के बारे में बताने वाली हूँ स्टेप बाय स्टेप कि इसके प्रोसेस कैसे और किस तरह से होते हैं। सो, यहाँ पे इसका कुछ इंट्रोडक्शन दिया गया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। फिर आते हैं टेबल ऑफ कंटेंट पे। जैसे कि अगर किसी भी टॉपिक के बारे में आपको जानना हो, जैसे कि what is PP constable, या फिर इसके highlights, dates, notification, vacancy, eligibility, application process, application fees, admit card, centre, pattern, syllabus, preparation tips, result, minimum qualifying marks, selection process and salary. इन सब में से टॉप, इन सब टॉपिक में से अगर आपको किसी भी टॉपिक के बारे में डाउट हो तो फिर आप उस टॉपिक पे क्लिक कीजिएगा और आप न्यू पेज में ओपन हो जाएंगे और आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। फिर जैसे कि यहाँ पे दिया गया है what is Punjab police, Punjab police constable क्या है, कब क्या है, सॉरी किसने स्टार्ट किया, कब स्टार्ट हुआ, उसमें कितने वैकेंसीज है, कितने पोस्ट है, उन सब के बारे में यहाँ पे दिया गया है। फिर यहाँ पे आता है हाईलाइट्स, जैसे कि दिया गया पोस्ट, कौन सा पोस्ट है ये, तो ये पोस्ट का नाम है constable. इसमें six thousand four hundred and thirty five vacancies हैं और ये भी सिर्फ एक्सपेक्ट कर रहा है, मतलब ये कंफर्म नहीं है कि हाँ six thousand four hundred and thirty five ही वैकेंसीज हैं, इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं या इससे कम भी हो सकते हैं। फिर Notification अभी रिलीज नहीं हुआ है और ना ही Application फॉर्म रिलीज हुआ है अभी। और last date to apply last week of September दिया गया, मतलब अभी कंफर्म नहीं दिया गया। जब भी डेट आएगा तो फिर आपको इस वेबसाइट के थ्रू सबसे पहले पता चल जाएगा। फिर यहाँ पे रिटन सॉरी रिटन एग्ज़ाम दिया गया है, फिर फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट होता है, रिजल्ट डेट होता है। मतलब इन समय से अगर आप अभी किसी भी चीज़ का डेट नहीं आया है, जब भी आएगा तो फिर आपको इस, इस वेबसाइट के थ्रू सबसे पहले पता चल जाएगा। फिर यहाँ पे वही एग्ज़ाम डेट्स दिया गया है, जैसे कि Notification का या फिर application form start date, application form last date, admit card, exam date या फिर रिजल्ट। इन सब में से अभी किसी भी चीज़ का डेट नहीं आया है, जब भी आएगा तो फिर आपको इस वेबसाइट के थ्रू सबसे पहले पता चल जाएगा।
फिर अब हम आते हैं Notification पीडीएफ में। Notification पीडीएफ होता है कि आपको उसमें सारी इन्फॉर्मेशन दी गई रहती है। जैसे कि आपको सबसे पहले आना रहता है ऑफिशियल वेबसाइट पे। ऑफिशियल वेबसाइट पे आते ही आपको लेटेस्ट अपडेट पे क्लिक करना रहता है। क्लिक करते ही आप न्यू पेज में ओपन हो जाएंगे, जहाँ पे आपको Notification के बारे में दिया रहेगा, Application फॉर्म के बारे में दिया गया रहेगा, एग्ज़ाम गाइडलाइंस दिया रहेगा, एग्ज़ाम सेंटर दिया रहेगा, मतलब हर एक चीज़ के बारे में दिया रहता है Notification पीडीएफ में। फिर अब आते हैं यहाँ पे वैकेंसीज़ पे। यहाँ पे मेल के लिए दिया गया है, female के लिए है एंड अदर्स के लिए है। जैसे मेल candidates में है फोर थाउजेंड, female candidates में है टू थाउजेंड एंड अदर्स में है फोर थर्टी फाइव। सो और ये वैकेंसीज एवरी ईयर चेंज होते रहते हैं। फिर अब हम आते हैं एलिजिबिलिटी पे। एलिजिबिलिटी होता है कि आप इसको अप्लाई करने के लिए एलिजिबल है या नहीं। एलिजिबिलिटी थ्री टाइप्स के होते हैं, nationality, education qualification and age limit. Nationality होता है कि अगर आप इंडिया के हैं या फिर आप नाइनटीन सिक्सटी टू से पहले कहीं और रहते थे किसी और कंट्री में और अब आप परमानेंटली शिफ्ट हो गए इंडिया में, तो भी आप इसको अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं। फिर एज लिमिट, एज लिमिट होता है कि अगर आप एटीन टू ट्वेंटी एट ईयर्स के अंडर में हैं, जैसे अगर आप एटीन से कम हैं या फिर ट्वेंटी एट से ज़्यादा हैं, तो भी आप इसको अप्लाई करने के लिए एलिजिबल नहीं रहेंगे। फिर एजुकेशन क्वालिफिकेशन दिया गया है कि आपका टेंथ ट्वेल्थ कंप्लीट होना चाहिए। फिर आपका मार्क्स एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट से, मतलब अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो फिर आपका मार्क्स एटलीस्ट सिक्सटी परसेंट से ऊपर होना चाहिए। और अगर आप S C, S T, P B, sorry B C या फिर किसी भी कैंडिडेट्स, किसी भी कैटेगरी, कैटेगरी से अगर आप बिलोंग करते हैं तो फिर आपकी फ़ीस फिफ्ट, सॉरी आपका मार्क्स जो है वो फिफ्टी परसेंट से ऊपर आना चाहिए, तो तभी आप इसको अप्लाई करने के लिए एलिजिबल रहेंगे। फिर फिजिकल स्टैंडर्ड दिया गया है, जैसे अगर आपकी हाइट, अगर आप मेल हैं तो फिर आपकी हाइट फाइव टू सेवन से ज़्यादा होने, मतलब फाइव फुट सेवन इंच से ज़्यादा होना चाहिए। और अगर आप female हैं तो फिर आपकी एज फाइव टू और थ्री इंच के अंदर में होनी चाहिए। आपको इससे ज़्यादा जाएगा तो भी चलेगा, बट आपकी एज, आपकी हाइट जो है वो इससे कम नहीं होनी चाहिए। फिर वर्क एक्सपीरियंस दिया गया है, मतलब कितना आप एक्सपीरियंस है आपको इस वर्क के बारे में, इन सब के बारे में, तो ही आप इसका अप्लाई कर सकेंगे। फिर Application फॉर्म, Application फॉर्म होता है कि आपको किस तरह से Application फॉर्म फिल किया जाता है। सबसे पहले आपको रजिस्टर किस तरह करना रहता है। सबसे पहले आना रहता है आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे आना रहता है। ऑफिशियल वेबसाइट पे आते ही आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना रहता है। क्लिक करते ही आपको वहाँ पे आप, आपका मोबाइल नंबर एंड आपका नेम मांगेगा और ईमेल एड्रेस, ये सारी आपको इन्फॉर्मेशन फिल करनी रहती है। आपको एक बार चेक करना रहता है कि हाँ आपने सारी इन्फॉर्मेशन फिल किया है कि नहीं। जैसे कि कभी-कभी टेलीफोन नंबर भी रॉन्ग हो सकता है बाय मिस्टेक, तो आपको एक बार चेक करना रहता है, या फिर एड्रेस भी रॉन्ग हो सकता है, तो फिर आप उसको भी चेक कर लीजिएगा। उसके बाद अगर आपने चेक कर लिया है तो फिर आप उस क्लिक के बटन, क्लिक सबमिट के बटन पर क्लिक कीजिएगा और आपका रजिस्टर हो जाएगा।
Make note of the login ID and password supplied by the system. फिर आपको लॉगिन आईडी एंड पासवर्ड उसमें मिलेगा, तो उसको आपको नोट करके रख लेना एक नोटबुक में, ताकि आपको कभी भी काम आए तो आप भूल लेना, आप नोटबुक में देख सकेंगे क्या हाँ आपका लॉगिन आईडी और पासवर्ड क्या था। फिर Application फॉर्म के बारे में दिया गया है, मतलब आपको किस तरह से फॉर्म फिल करना रहता है। तो सबसे पहले आपको आना रहता है ऑफिशियल वेबसाइट पे। ऑफिशियल वेबसाइट पे आते हैं आपको लेटेस्ट अपडेट पे क्लिक करना रहता है। क्लिक करते ही आप न्यू पेज में ओपन हो जाएंगे, जहाँ पे आपको अपना सारी इन्फॉर्मेशन देना रहेगा, जैसे कि आपका name, registration number, login ID, password, address, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको फिल करनी रहती है। उसके बाद उसमें कुछ डॉक्यूमेंट्स भी रिक्वायर्ड रहते हैं, जैसे कि आपका Aadhaar card, PAN card, driving licence, voter ID, ये सारे डॉक्यूमेंट्स भी चाहिए रहता है। अगर आपने सारे डॉक्यूमेंट्स भी दे दिया है तो उसमें Application फ़ीस का ऑप्शन दिया रहता है। जैसे कि अगर आप, अ, अपना Application फॉर्म किसी भी तरह दे सकते हैं, नेट बैंकिंग, डेबिट कार्ड या फिर वॉलेट, यूपीआई, किसी भी तरह आप अपना Application फ़ीस दे सकते हैं। जैसे कि अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो Application फॉर्म का फ़ीस रहेगा four hundred and exam fees रहेगा सिक्स हंड्रेड। टोटल आपको वन थाउजेंड पे करना रहेगा। अगर आप ई एस एम से बिलोंग करते हैं तो फिर आपका फोर हंड्रेड रहेगा, एग्ज़ाम फ़ीस नहीं रहेगा, सिर्फ Application फॉर्म फ़ीस रहेगा। Application फ़ीस सबके लिए रहता है, एग्ज़ाम फ़ीस यहाँ पे कम भी दिया गया है एंड एक्स सर्विस मैन के लिए फ़ीस नहीं दिया गया है। सो, आप जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं आपको उतने फ़ीस पे कर देना है। उसके बाद आपको एक बार अपना Application फॉर्म स्टार्टिंग से चेक करना रहता है कि हाँ आपने सारे इन्फॉर्मेशन उसमें सही फिल किया है या नहीं, वो एक बार चेक कर लिए। अगर आप कुछ बाय मिस्टेक अगर आपने रॉन्ग कुछ लिखा है तो फिर आप उसको करेक्ट भी कर सकते हैं। उसके बाद वो करेक्ट करने के बाद आप अपना Application फॉर्म सबमिट कर सकेंगे और आपका Application फॉर्म सबमिट हो जाएगा। फिर यहाँ पे Admit Card के लिए दिया गया है। Admit Card एग्ज़ाम को टेन फिफ्टीन डेज पहले आती हैं। ये आप ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू देख सकते हैं। सबसे पहले आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे आना रहता है। ऑफिशियल वेबसाइट पे आती ही आपको लेटेस्ट अपडेट पे क्लिक करना रहता है। क्लिक करते ही आप न्यू पेज में ओपन हो जाएंगे, जहाँ पे आपको अपना password and user ID type करना रहता है। उसके बाद आप लॉगिन पे क्लिक कीजिएगा और आपका Application Admit Card जो है आपके सामने रहेगा और आप उसको पीडीएफ भी बना सकते हैं या फिर प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं अपने फ्यूचर रेफरेंस के लिए, क्योंकि वो कभी भी काम आ सकता है। फिर यहाँ पे दिया गया है कि Application सॉरी Admit Card के अंदर क्या क्या इन्फॉर्मेशन दिया रहता है, जैसे कि candidates full name, examination name and exam date, और रिसेंट पिक्स उसमें रहती हैं, जेंडर मतलब कौन से जेंडर से है, मेल है या female है, name of the father and mother, आपके मम्मी पापा का नाम रहेगा, आपका एग्ज़ाम टाइम और रोल नंबर रहेगा, आप किस भी कैटेगरी किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जैसे कि एस सी हैं, एस टी हैं, पी बी सी हैं या फिर अदर कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, तो उसके बारे में भी दिया रहेगा उसमें। फिर टेस्ट सेंटर दिया रहेगा कि आपको एग्ज़ाम सेंटर कहाँ पे होगा, एड्रेस दिया रहेगा, एग्ज़ाम सेंटर दिया रहेगा एंड कैंडिडेट सिग्नेचर रहेगा, आपका सिग्नेचर रहेगा उसमें। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन दी गई रहती है Application सॉरी Admit Card के अंदर।
फिर यहाँ पे दिया है हाँ एग्ज़ाम सेंटर। एग्ज़ाम सेंटर जो है वो आपके Admit Card के अंदर दिया रहेगा क्या आपका एग्ज़ाम सेंटर कहाँ कहाँ पे आएगा, और एग्ज़ाम के टाइम आपको क्या क्या चीज़ें नहीं लेके आनी है एंड क्या क्या चीज़ें लेके आनी है उन सब के बारे में यहाँ पे दिया गया है। जैसे कि the Punjab Police Constable admission card for two thousand twenty two, आपको अपना एडमिट एडमिशन कार्ड लेके आना है। PAN card, driving licence, Aadhaar card, ये सब डॉक्यूमेंट्स भी चाहिए रहता है फोटोग्राफ आइडेंटिफिकेशन के लिए। Two passport size image were taken recently, दो पासपोर्ट साइज फ़ोटोज चाहिए रहती हैं। Certificate of caste, caste certificate, ये चार चीज़ आपको एग्ज़ाम के दिन लेके आनी रहती है एग्ज़ाम सेंटर में। और mobile phone, tablets, any piece of paper that contain relevant relevant details या फिर टेबल्स ऑफ टेबल्स और चार्ट्स या फिर of sheets, pencil boxes, geometry box और written pad, other electronic gadget या फिर स्क्रब स्क्रबल शीट या फिर फूड आइटम्स, ये सारी चीज़ें आपको लेके नहीं आनी है आपको एग्ज़ाम सेंटर में। और आपको डॉक्यूमेंट्स लेके आना रहता है, दो फ़ोटोज़ लेके आनी रहती है, सर्टिफ कास्ट सर्टिफिकेट लेके आना रहता है और एडमिशन कार्ड, ये सब चीज़ें लेके आनी रहती हैं और ये चीज़ें आपको नहीं लेके आनी रहती हैं। फिर Exam Pattern, Exam Pattern किस तरह से आपका रहेगा, जैसे कि जनरल अवेयरनेस का सब्जेक्ट है तो फिर आपका ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन रहेगा, ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी मार्क्स का रहेगा वो। क्वांटिटिव एप्टीट्यूड के लिए twenty question and sorry thirty question and thirty marks, ऐसे यहाँ पे और भी सब्जेक्ट के लिए दिया गया है। और आपको टाइम मिलेगा वन एटी मिनट्स का। फिर यहाँ पे सिलेबस दिया गया है कि आपको कौन कौन से सिलेबस स्टडी करनी है, जैसे कि यहाँ पे दिया गया है जनरल अवेयरनेस दिया गया है, फिर है यहाँ पर बहुत सारे सब्जेक्ट्स नेम दी गई हैं, रीजनिंग है, स्किल्स राइटिंग है, हर एक सब्जेक्ट के लिए यहाँ फिजिकल टेस्ट दिया गया है, मतलब हर एक चीज़ के लिए दिया गया है। फिर type of types of pass the Punjab Police Constable recruitment exam, किस तरह से आपको पास करना रहता है उन सब के बारे में भी डिटेल्स में दिया गया है। प्रिपरेशन टिप्स, किस तरह से आपको अपने सब्जेक्ट के लिए प्रिपेयर करना रहता है, तो सबसे पहले अपने स्टडी के लिए टाइम टेबल बनाना रहता है। उसके बाद आपको वही टाइम टेबल फॉलो करना रहता है अपने स्टडी के लिए। और ये सारी आपके लिए बेस्ट बुक्स दी गई हैं, मतलब आपके लिए कौन सी बुक ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती है उन सब के बारे में भी यहाँ पे दिया गया है। फिर आते हैं रिजल्ट पे। रिजल्ट एग्ज़ाम के कुछ दिन बाद आती हैं, ये आप ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू देख सकते हैं। सबसे पहले आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे आना रहता है Punjab Police Constable के, उसके बाद आपको रिक्रूटमेंट टैब पे क्लिक करना रहता है। क्लिक करते ही आप न्यू पेज में ओपन हो जाएंगे। यहाँ पे रिजल्ट का ऑप्शन दिया रहेगा, उसको आपको उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और अपना पासवर्ड लिंक टाइप करना रहेगा। उसके बाद अगर आपने सही इन्फॉर्मेशन उसमें दिया है, जैसे कि अगर आपने रजिस्ट्रेशन नंबर और अपना पासवर्ड दोनों सही दिया है, तो फिर आप अपना रिज़ल्ट देख सकेंगे। अगर आपने अपना रिज़ल्ट देख लिया है तो फिर आप उसको पीडीएफ भी बना सकते हैं या फिर प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं अपने फ्यूचर रेफरेंस के लिए। फिर यहाँ पे इंपॉर्टेंट लिंक्स दी गई है, ऑफिशियल वेबसाइट के यहाँ पे है। फिर मैं मिनिमम क्वालिफिकेशन, क्वालिफाइंग मार्क्स, मतलब आपको कितना मार्क्स आना चाहिए उन सब के बारे में भी दिया गया है। जैसे कि अगर आप यू आर कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो फिर आपकी कट ऑफ मार्क्स 68 से ऊपर आना चाहिए। अगर आपको इससे कम मार्क्स आया तो फिर आप इसमें सेलेक्ट नहीं हो पाएंगे। और तो आपको उसमें कोशिश करनी है कि आपका 68 से ज़्यादा ही मार्क्स आए। ऐसे यहाँ पे और भी और भी candidates के लिए दिया गया और भी कैटेगरी के लिए दिया गया है। फिर अगर आपका कट ऑफ मार्क्स से ज़्यादा मार्क्स आता है तो ही आपका मेरिट लिस्ट में नाम आएगा, वरना अगर मेरिट लिस्ट में अगर आपका नहीं नाम आया तो फिर आप इसमें सेलेक्ट नहीं हो पाएंगे। सिलेक्शन प्रोसेस दिया गया है कि अगर आपका prelim exam, main exam, interview, document verification, physical standard test या फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट, इन सब में अगर आप पास हो गए हैं तो ही आप इसमें अप्लाई करने के लिए एलिजिबल रहेंगे और आप इसमें सेलेक्ट रहेंगे। Salary, salary, salary and benefits, अलग अलग पोस्ट के लोगों की अलग अलग सैलरीज होती हैं। और ये सैलरी, और अगर आपने इसमें अप्लाई किया था और आप इसमें ज्वाइन हो गए हैं तो फिर आपका इसमें बहुत सारे बेनिफिट्स रहते हैं, जैसे, जैसे कि मेडिकल दिया गया है, ट्रैवल दिया गया है, डियरनेस अलाउंस है, चिल्ड्रन फॉर चिल्ड्रन है, एजुकेशन बेनिफिट्स रहेगा, हाउस रेंट अलाउंस है, refreshment allowance and meal allowance, meals allowance है, पेंशन, मतलब हर एक चीज़ यहाँ पे दिया गया है। सो यहाँ पे कुछ एफ ए क्यूज क्वेश्चंस दी गई हैं जो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती हैं। सो इसके लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, आप वहाँ पर जाकर चेक कर सकते हैं। Thank you so much for watching my video. Thank you.